नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Vishwamitra Online Education में। आज का जो हमारा वीडियो है वो है समाजशास्त्र वस्तुनिष्ठ प्रश्न भाग 25, औद्योगिक समाजशास्त्र। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न जो हमारा है वो है, मानव जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं में सम्मिलित है। मानव जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं में सम्मिलित है भोजन, वस्त्र, आवास या उपरोक्त सभी। मानव जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं में सम्मिलित हैं। इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी। भोजन, वस्त्र और आवास सभी मानव जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं में सम्मिलित होते हैं। औद्योगिक क्रांति शब्द किसकी देन है? Martin Luther, Arnold Toynbee, Max Weber या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अर्नाल्ड टॉयनबी। औद्योगिक क्रांति शब्द की जिनकी देन है। औद्योगिक क्रांति का प्रारंभ किस देश से हुआ था? औद्योगिक क्रांति का प्रारंभ किस देश से हुआ था? इंग्लैंड, अमेरिका, जापान या फ्रांस? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, इंग्लैंड। औद्योगिक क्रांति का प्रारंभ इंग्लैंड से हुआ था। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति कब हुई थी? इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति किस वर्ष हुई थी? 1750, 1760, 1770 या 1780? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, 1770। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति 1770 में हुई थी। भारत में औद्योगिक क्रांति कब हुई थी? प्लासी के युद्ध के पश्चात, वारेन हेस्टिंग के शासनकाल में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात या सत्रह उन्नीस सौ सैंतालीस के पश्चात। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, वारेन हेस्टिंग के शासनकाल में। निम्न में से किसका जन्म औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप हुआ है? निम्न में से किसका जन्म औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप हुआ है? धार्मिक वर्ग, पूंजीपति वर्ग, समाजवाद या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, पूंजीपति वर्ग। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। मनुष्य एक परिवेश में तब तक नहीं रह सकता जब तक वह उसके बारे में कोई विचार न बना ले। निम्न में से यह कथन किसका है? मनुष्य एक परिवेश में तब तक नहीं रह सकता जब तक वह उसके बारे में कोई विचार न बना ले। निम्न में से यह कथन किसका है? Max Weber, Emile Durkheim, Karl Marx या रोलिन चैम्बलिस। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, एमाइल दुर्खिम। यह कथन एमाइल दुर्खिम का है। औद्योगिक क्रांति को सबल और क्रा-, शांत क्रांति की संज्ञा किसने दी है? औद्योगिक क्रांति को सबल और शांत क्रांति की संज्ञा किसने दी है? Ramsay Muir, Emile Durkheim, Karl Marx या रोलिन चैम्बलिस। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, रैमजे म्यूर, जिन्होंने औद्योगिक क्रांति को सबल और शांत क्रांति की संज्ञा दी है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगस्त काम्टे के मानववाद का धर्म सिद्धांत को उत्तम ढंग से किसने प्रस्तुत किया है? अगस्त काम्टे के मानवतावाद का धर्म सिद्धांत को उत्तम ढंग से किसने प्रस्तुत किया है? Max Weber, Emile Durkheim, Karl Marx या रोलिन चैम्बलिस। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, रोलिन चैम्बलिस।
दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, निम्न में से यह नारा किसने दिया? दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, निम्न में से यह नारा किसने दिया? Max Weber, Emile Durkheim, Karl Marx या रोलिन चैम्बलिस। तो इसका जो सही आंसर है वो है option C Karl Marx. Option C इसका सही आंसर होगा। हराकरी जापान में किस प्रकार की आत्महत्या है? अहमवादी, घातक, परार्थवादी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी परार्थवादी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नौकरशाही को आदर्श प्रारूप के रूप में निम्न में से किसने विवेचित किया है? नौकरशाही को आदर्श प्रारूप के रूप में निम्न में से किसने विवेचित किया है? मर्टन, इमाइल दुर्खिम, सोरोकिन या मैक्स वेबर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी मैक्स वेबर, जिन्होंने नौकरशाही को आदर्श प्रारूप के रूप में निम्न में से विवेचित किया है मैक्स वेबर ने। पेरेटो के सामाजिक सिद्धांत को निम्न में से क्या कहा जाता है? पेरेटो के सामाजिक सिद्धांत को निम्न में से क्या कहा जाता है? आदर्श प्रारूप, अभिजात वर्ग के परिभ्रमण का सिद्धांत, प्रत्यक्षवाद का सिद्धांत या भ्रांत तर्क। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी अभिजात वर्ग के परिभ्रमण का सिद्धांत। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय सर्वहारा वर्ग का महान शिक्षक और नेता किसे कहा जाता है? अंतर्राष्ट्रीय सर्वहारा वर्ग का महान शिक्षक और नेता किसे कहा जाता है? Karl Marx, Emile Durkheim, Sorokin या मैक्स वेबर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए कार्ल मार्क्स, जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय सर्वहारा वर्ग का महान शिक्षक और नेता कहा जाता है। औद्योगिक क्रांति का सबसे बुरा प्रभाव निम्न में से किस पर पड़ा? औद्योगिक क्रांति का सबसे बुरा प्रभाव निम्न में से किस पर पड़ा? गांवों पर, नगरों पर, लघु उद्योगों पर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी लघु उद्योगों पर। औद्योगिक क्रांति का सबसे बुरा जो प्रभाव पड़ा था वो लघु उद्योगों पर पड़ा था। कारखाना प्रणाली से आशय ऐसी उत्पादन प्रणाली से है जिसमें श्रम तथा मशीनों का प्रयोग किया जाता है। निम्न में से यह कथन किसका है? कारखाना प्रणाली का आशय ऐसी उत्पादन प्रणाली से है जिसमें श्रम तथा मशीनों का प्रयोग किया जाता है। निम्न में से यह कथन किसका है? Karl Marx, Max Weber, professor Kimball या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है option C professor Kimball. Option C इसका सही आंसर होगा। भारत के सोरोकिन कौन से समाजशास्त्री को कहा जाता है? भारत के सोरोकिन निम्न में से कौन से समाजशास्त्री को कहा जाता है? Karl Marx, Max Weber, professor Kimball या डॉक्टर राधा कमल मुखर्जी। तो इसका जो सही आंसर है वो है option D doctor Radha Kamal Mukherjee. Option D इसका सही आंसर होगा।
पूंजीवाद का नाश तथा साम्यवाद की स्थापना कार्ल मार्क्स ने निम्न में से किसमें की है? पूंजीवाद का नाश तथा साम्यवाद की स्थापना कार्ल मार्क्स ने निम्न में से किसमें की है? राइनिश जायटून, कम्युनिस्ट घोषणा पत्र, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, कम्युनिस्ट घोषणा पत्र। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। निम्न में से द्वंद्ववाद का निषेध का नियम पूर्ण रूप से लागू होता है। निम्न में से द्वंद्ववाद का निषेध का नियम पूर्ण रूप से लागू होता है। जैविक पदार्थों पर, अजैविक पदार्थों पर, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, जैविक पदार्थों पर। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। कार्ल मार्क्स द्वारा अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? कार्ल मार्क्स द्वारा अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1855, 1856, अठारह या अठारह उनसाठ। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी अठारह जिसमें कार्ल मार्क्स द्वारा अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना की गई थी। श्रम विभाजन का प्रत्यक्ष संबंध है। श्रम विभाजन का प्रत्यक्ष संबंध है सामाजिक कार्य से, आर्थिक कार्य से, जनसंख्या घनत्व से या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, जनसंख्या घनत्व से। श्रम विभाजन का प्रत्यक्ष संबंध जनसंख्या घनत्व से है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। इमाइल दुर्खिम की पुस्तक समाज में श्रम विभाजन किस वर्ष प्रकाशित हुई? इमाइल दुर्खिम की पुस्तक समाज में श्रम विभाजन किस वर्ष प्रकाशित हुई? 1890, अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ बानवे, अठारह सौ तिरानवे। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी अठारह सौ तिरानवे, जिसमें श्रम विभाजन पुस्तक प्रकाशित हुई थी। पूंजीवाद कहाँ पर विकसित हुआ? प्रोटेस्टेंट राष्ट्रों में, कैथोलिक राष्ट्रों में, उपरोक्त दोनों में या इनमें से कोई नहीं। पूंजीवाद कहाँ पर विकसित हुआ? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, प्रोटेस्टेंट राष्ट्रों में। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। इमाइल दुर्खिम के अनुसार श्रम विभाजन स्थिर विचार है, सामाजिक विचार है, राजनीतिक विचार है या गतिशील विचार है। तो इमाइल दुर्खिम के अनुसार श्रम विभाजन जो है वो गतिशील विचार है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। इमाइल दुर्खिम के अनुसार इच्छा के प्रकार हैं आवश्यक एवं अनावश्यक, सीमित एवं असीमित, प्रमुख एवं आवश्यक, अतिरिक्त एवं अनावश्यक। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, सीमित एवं असीमित। इमाइल दुर्खिम के अनुसार इच्छा के जो प्रकार है वो हैं सीमित एवं असीमित। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। प्रोटेस्टेंट धर्म में ने पूंजीवादी व्यवस्था का समर्थन किस प्रमुख आधार पर किया है? प्रोटेस्टेंट धर्म ने पूंजीवादी व्यवस्था का समर्थन किस प्रमुख आधार पर किया है? कार्य की प्रधानता, योग्यता, परिश्रमशीलता या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। कार्य की प्रधानता, योग्यता और परिश्रमशीलता, उपरोक्त सभी इसके आंसर हैं।
इमाइल दुर्खिम ने समाजशास्त्री पद्धति का नियम नामक ग्रंथ की रचना किस वर्ष की थी? इमाइल दुर्खिम ने समाजशास्त्री पद्धति का नियम नामक ग्रंथ की रचना किस वर्ष की थी? 1890, अठारह सौ पंचानवे, अठारह सौ संतानवे या अठारह सौ अंठानवे। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी अठारह सौ पंचानवे। ऑप्शन बी इसका सही आंसर आंसर होगा। श्रम विभाजन के विकास का प्रमुख कारण है जनसंख्या का बढ़ना, सामाजिक आवश्यकताएं, आर्थिक उत्पादन या इनमें से कोई नहीं। श्रम विभाजन के विकास का प्रमुख कारण जो है वो है जनसंख्या का बढ़ना। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नगरीय परिवार की प्रमुख समस्या है माता पिता व संतानों का संघर्ष, पारस्परिक विश्वास की कमी, विवाह विच्छेद या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। नगरीय परिवार की जो समस्याएं हैं उसमें माता पिता व संतानों का संघर्ष है, पारस्परिक विश्वास की कमी है और विवाह विच्छेद, ये सभी नगरीय परिवार की प्रमुख समस्याएं हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। नगरों में संयुक्त परिवार को विघटित करने वाला प्रमुख कारक कौन सा है? नगरों में संयुक्त परिवार को विघटित करने वाला प्रमुख कारक है वर्तमान आर्थिक व्यवस्था, पाश्चात्य सभ्यता का संघात, पाश्चात्य शिक्षा या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। वर्तमान आर्थिक व्यवस्था, पाश्चात्य सभ्यता का संघात और पाश्चात्य शिक्षा सभी इसके कारण हैं। इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक प्रतिनिधित्व की संज्ञा निम्न में से किसे दी है? इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक प्रतिनिधित्व की संज्ञा निम्न में से किसे दी है? सामूहिक प्रतीक को, सामूहिक भावनाओं को, नेतागण समूह को या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी नेतागण समूह को। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। इमाइल दुर्खिम ने कानून को निम्न में से किस रूप में परिभाषित किया है? इमाइल दुर्खिम ने कानून को निम्न में से किस रूप में परिभाषित किया है? दमनकारी कानून, प्रतिकारी कानून, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों, दमनकारी कानून और प्रतिकारी कानून दोनों में ही परिभाषित किया है। इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक एकता का उल्लेख अपनी किस पुस्तक में किया है? इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक एकता का उल्लेख अपनी किस पुस्तक में किया है? The suicide, the division of labour in society, the elementary forms of religious life, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है option B the division of labour in society. Option B इसका सही आंसर होगा। प्रथम विश्व युद्ध के समय इमाइल दुर्खिम का नारा क्या था? लड़ो या मरो, धैर्य, उद्योग और विश्वास, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। प्रथम विश्व युद्ध के समय इमाइल दुर्खिम का जो नारा था वो था ऑप्शन बी धैर्य, उद्योग और विश्वास। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा।
सामाजिक तथ्यों की व्याख्या के संबंध में इमाइल दुर्खिम ने कितने नियमों का प्रतिपादन किया? सामाजिक तथ्यों की व्याख्या के संबंध में इमाइल दुर्खिम ने कितने नियमों का प्रतिपादन किया? एक, दो, तीन या चार? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, तीन। सामाजिक तथ्यों की व्याख्या के संबंध में इमाइल दुर्खिम ने तीन नियमों का प्रतिपादन किया था। इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक तथ्यों को किसके समान माना है? इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक तथ्यों को किसके समान माना है? चिन्ह, वस्तु, कार्य या भाव? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, वस्तु। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। निम्न में से किस धर्म में सूद वसूल करना बुरा माना जाता है? प्रोटेस्टेंट, कैथोलिक, यहूदी या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, कैथोलिक, जिस धर्म में सूद वसूल करना बुरा माना जाता है। मैक्स वेबर ने कानून के सत्ता के किस स्रोत को वर्णित किया है? मैक्स वेबर ने कानून के सत्ता के किस स्रोत को वर्णित किया है? चमत्कारिक सत्ता, परंपरागत सत्ता, तार्किक वैधानिक सत्ता या उपरोक्त सभी? तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, जिसमें चमत्कारिक सत्ता, परंपरागत सत्ता और तार्किक वैधानिक सत्ता सभी आंसर हैं। The Protestant Ethic and the Spirit of Capitalism नामक पुस्तक किसकी है? Karl Marx, Emile Durkheim, Max Weber या अगस्त काम्टे? तो इसका जो सही आंसर है वो है option C, Max Weber. Veblen का विलासी वर्ग का सिद्धांत किस समाज के अध्ययन पर आधारित है? वेबलेन का विलासी वर्ग का सिद्धांत किस समाज के अध्ययन पर आधारित है? राज्यवादी, पूंजीवादी, समाजवादी या उपरोक्त सभी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, पूंजीवादी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। वेबलेन के अनुसार जो वर्ग स्वयं उत्पादन नहीं करता है फिर भी उसका उपभोग की सभी वस्तुओं पर अधिकार रहता है, निम्न में से वह है विलासी वर्ग, उत्पादक वर्ग, उच्च वर्ग या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, विलासी वर्ग, जो कि स्वयं उत्पादन नहीं करता फिर भी उसका उपभोग सभी वस्तुओं पर अधिकार रहता है। ऑप्शन ए, विलासी वर्ग। शहरों में बढ़ती जनसंख्या घनत्व के कारण निम्न में से कौन सी एक प्रमुख समस्या जन्म लेती है? शहरों में बढ़ती जनसंख्या घनत्व के कारण निम्न में से कौन सी एक प्रमुख जन समस्या जन्म लेती है? पूंजी, आवास, पर्यावरण या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, आवास, जो कि एक बहुत बड़ी समस्या होती है। वेबलेन के सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत को निम्न में से क्या कहा जाता है? वेबलेन के सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत को निम्न में से क्या कहा जाता है? द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, ऐतिहासिक भौतिकवाद या प्रौद्योगिकी निर्णायकवाद। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, प्रौद्योगिक निर्णायकवाद। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा।
गंदी बस्तियों में के बनने का मुख्य कारण है। गंदी बस्तियों के बनने का मुख्य कारण कौन सा है? नगरों में आवास समस्या, नगरीय जनसंख्या का दबाव, औद्योगिक क्रांति या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी। नगरों में आवास समस्या, नगरीय जनसंख्या का दबाव और औद्योगिक क्रांति सभी गंदी बस्तियों के बनने का मुख्य कारण है। भारतीय नगरों की राजनीति को निर्धारित करने वाला तत्व निम्न में से कौन सा है? भारतीय नगरों की राजनीति को निर्धारित करने वाला तत्व निम्न में से कौन सा है? औद्योगिक जगत, छात्र राजनीति, अपराध या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है उपरोक्त सभी। औद्योगिक जगत, अपराध और राजनीति, छात्र राजनीति सभी इसके तत्व हैं। निम्न में से किस शहर में गंदी बस्तियों को चेरी या चेरिज के नाम से पुकारते हैं? कानपुर, भोपाल, चेन्नई या अमृतसर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी चेन्नई, जिसमें गंदी बस्तियों को चेरी या चेरिज के नाम से पुकारा जाता है। निम्न में से किस शहर में गंदी बस्तियों को आहत कहा जाता है? कानपुर, भोपाल, अहमदाबाद या अमृतसर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए कानपुर। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, ताकि जैसे ही हम कोई सा नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।